Hello everyone, welcome to Anjisha studies. आज हम बात करने वाले हैं सरदार बल्लभ भाई पटेल क्लस्टर यूनिवर्सिटी मंडी में जो रिक्रूटमेंट आई है, इसके रिगार्डिंग में हमने पहले भी एक वीडियो बनाई है जहां पे हमने सिर्फ बात की थी कौन कौन सी कितनी वैकेंसीज़ को भरा जा रहा है। तो अगर अब हम यहाँ पे जो बात करेंगे वो हम बात करेंगे कि क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, क्या फ़ीस रहेगी, तो इसके बारे में हम फुल डिस्कशन में बात करेंगे। तो ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो आप टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके भी रीड कर सकते हैं। अब अदरवाइज़ आप वीडियो की स्पीड को बढ़ा करके भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम चेक करेंगे आपकी ओपनिंग डेट, जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो में बात करी है फाइव जनवरी 2022 से स्टार्ट हो गई है और लास्ट डेट रहेगी यहाँ पे ट्वेंटी फोर जनवरी 2022। तो यहाँ पे हमने लास्ट डेट की बात कर ली है। ये वेबसाइट रहेंगी, आप इनकी वेबसाइट के ऊपर जा कर के चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम बात करेंगे पे स्केल, नेम पोस्ट और एसेंशियल क्वालिफिकेशन। तो controller of examination regular basis ये पे स्केल रहेगा, वन पोस्ट है यहाँ पे जनरल अनरिजर्व की, ये आपकी क्वालिफिकेशन यहाँ पे होनी चाहिए। इनमें से कोई भी आपके पास एक क्वालिफिकेशन है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ओके गाइस, और नेक्स्ट यहाँ पे रहने वाला है डिप्टी रजिस्ट्रार। तो इनके लिए भी ऑन रेगुलर बेसिस रहेगा, टू पोस्टें रहेंगी यहाँ पे, मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपके पास फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ। तो यहाँ पर आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए ट्वेंटी फाइव ईयर का, तो ये सब आपके पास होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे असिस्टेंट रजिस्ट्रार की बात करेंगे तो ये जनरल की टू पोस्टें रहेंगी, एसेंशियल क्वालिफिकेशन 55% मार्क्स होने चाहिए आपके मास्टर डिग्री में, one year as section officer होने चाहिए आप, two year as superintendent grade two. तो यहाँ पर ट्वेंटी टू ईयर का आपको रेगुलर सर्विस का एक्सपीरियंस होना चाहिए इन सब फील्ड में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन होना चाहिए। तो नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करेंगे सेक्शन ऑफिसर के बारे में। ऑन रेगुलर बेसिस ये आपका पे स्केल रहेगा, जनरल की थ्री पोस्टें रहेंगी, एटलीस्ट आप ग्रेजुएशन होने चाहिए रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, और आपके पास थ्री ईयर का आपके पास सुपरिटेंडेंट ग्रेड टू का एक्सपीरियंस होना चाहिए और नाइनटीन ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये सब आपके पास होना चाहिए, ये तो आपके पास होना ही चाहिए, इन दोनों में से कोई एक आपके पास होना चाहिए। और आपको good working knowledge of computer application होनी चाहिए, कस्टम मैनर्स जो भी डेलीगेट्स हैं हिमाचल प्रदेश के वो सब आपको पता होने चाहिए। और नेक्स्ट यहाँ पे प्रोग्रामर की हम बात करेंगे। On regular basis pay scale आपका ये रहने वाला है, जनरल अनरिजर्व की वन पोस्ट है, M C A of B E, B tech degree in information technology, computer science, engineering from a recognise university, तो ये सब आपके पास होना चाहिए। और नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करेंगे public relation officer on regular basis, pay scale आपका ये रहने वाला है, जनरल की वन पोस्ट है यहाँ पे, bachelor of journalism and mass communication, इन इनमें से कोई भी आपके पास एक हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो आपका सेकंड रहेगा, three year professional experience in public relation, journalism, mass communication and any government department, public sector undertaking and newspaper, इन सब में आपके पास किसी में भी, किसी एक में भी आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए।
और नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे superintendent grade two on regular basis, ये आपका पे स्केल है, सिक्स पोस्ट रहेंगी, एटलीस्ट आप ग्रेजुएशन होने चाहिए रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से और आपके पास सिक्स ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए senior assistant in general sorry central state government government department में या फिर एजुकेशनल और रिसर्च इंस्टीट्यूट में, और गुड वर्किंग नॉलेज होनी चाहिए आपके पास कंप्यूटर की। और नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कैटेगरी सी, जो कि यहाँ पे senior assistant on regular basis ये आपका पे स्केल रहेगा। ये आपको पोस्टों को यहाँ पे इलेवन पोस्टें रहेंगी, ब्रेकअप किया गया है पोस्टों का। और नेक्स्ट यहाँ पे कैटेगरी सी रहने वाली है, एटलीस्ट आपके पास प्लस टू होनी चाहिए रिकॉग्नाइज बोर्ड यूनिवर्सिटी से, सेवन ईयर आपके पास रेगुलर होना चाहिए इन सब फील्ड में। ओके, और नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करेंगे गुड कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए आपके पास और सीनियर स्किल स्टेनोग्राफर, यहाँ पे हम बात करेंगे ऑन कॉन्टैक्ट बेसिस, ये पे स्केल रहेगी, वन पोस्ट है जनरल अनरिजर्व की, आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए और must possess the following speed in short hand and typing typing on computer, तो आपके पास यहाँ पे ये स्पीड होनी चाहिए शॉर्ट हैंड और टाइपिंग इन कंप्यूटर में। तो नेक्स्ट यहाँ पे डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन और आपको नॉलेज होनी चाहिए word processing in computer. Next यहाँ पे हम बात करेंगे J R photographer on contract basis, ये पे स्केल रहेगा, वन पोस्ट है जनरल अनरिजर्व की, आपके पास टेंथ पास होने चाहिए आप रिकॉग्नाइज बोर्ड से, diploma in photography from a institution recognized by central state government, at least आपके पास टू ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए in motion picture and video photography after acquiring diploma in photography. तो फोटोग्राफी करने के बाद डिप्लोमा उसमें आपके पास उसके रिलेटेड एक्सपीरियंस होना चाहिए। और डिजायरेबल क्वालिफिकेशन हिमाचल प्रदेश के eighteen to forty five year age. Next हम यहाँ पे बात करेंगे स्टेनोटाइपिस्ट ऑन कॉन्टैक्ट बेसिस, ये pay scale total three post unreserved की और यहाँ पे जनरल अनरिजर्व की और should have passed plus two examination आपका ट्वेल्थ होनी चाहिए और आपके पास जो शॉर्ट हैंड और typing on computer both language में, इंग्लिश और हिंदी में आप स्पीड चेक कर सकते हैं यहाँ पे, इतनी आपकी स्पीड होनी चाहिए। और नेक्स्ट यहाँ पे कुछ रूल्स हैं, देन यहाँ पे आपको वर्ड प्रोसेसिंग इन कंप्यूटर में नॉलेज होनी चाहिए, eighteen to forty five year age. Junior technician on contract basis, ये आपका पे स्केल रहेगा, एट पोस्टें होंगी, कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है, bachelor of science, B S C, B tech, B E, B pharma from recognise institution in university as per the guideline issued by the department of personnel government Himachal Pradesh. तो आप यहाँ पे रूल्स बताए गए हैं कुछ, और यहाँ पे रूल्स यहाँ पे ये रहने वाला है कि अगर आपने प्लस टू करी है हिमाचल प्रदेश के स्कूल से की होनी चाहिए, लेकिन अगर आपके पास बोनाफाइड है तो ये कंडीशन आपके ऊपर लागू नहीं होगी। Desirable qualification eighteen to forty five year age. Driver के लिए यहाँ पे ऑन डेली बेसिस जो भी हिमाचल गवर्नमेंट के द्वारा टाइम टू टाइम डिसाइड किया जाता है वो पे आपको यहाँ पे दी जाएगी। और यहाँ पे टोटल टू वैकेंसी होंगी जो कि जनरल अनरिजर्व की हैं। आपके पास टेंथ का सर्टिफिकेट होना चाहिए, यानी कि आपको टेंथ की होनी चाहिए और आपके पास ड्राइविंग से रिलेटेड आपके पास लाइसेंस होना चाहिए हैवी और लाइट व्हीकल का, इन हिली एरिया में चलाने का एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए। Desirable qualification eighteen to forty five year age और डी कैटेगरी की हम बात करेंगे library attendant on daily basis जो भी हिमाचल के द्वारा टाइम टू टाइम डिसाइड किया जाता है वो पे आपको दी जाएगी। जनरल अनरिजर्व की एक पोस्ट है, आप प्लस टू होने चाहिए रिकॉग्नाइज बोर्ड से, मस्ट हैव क्वालिफाइड सर्टिफिकेट और diploma in library and information science, तो इनमें से आपके पास डिप्लोमा है तो आप अप्लाई करें। और यहाँ पे वही कंडीशन है कि अगर आपने हिमाचल प्रदेश से प्लस टू करी है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपके पास बोनाफाइड हिमाचली है तो ये कंडीशन आपके ऊपर लागू नहीं होगी। और नेक्स्ट यहाँ पे रहने वाला है point eighteen to forty five year age. Peon की बात करेंगे हम, डेली बेसिस आपको हिमाचल गवर्नमेंट के द्वारा जो भी टाइम टू टाइम डिसाइड किए जाएंगे वो पे आपको यहाँ पे दी जाएगी। फोर्टीन वैकेंसीज रहेंगी, कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है। और यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो आपके पास टेंथ होनी चाहिए रिकॉग्नाइज बोर्ड स्कूल से, और desirable qualification eighteen to forty five year age. और मेल की हम यहाँ पे बात करेंगे ऑन डेली बेसिस आपको दिए जाएंगे जो भी हिमाचल गवर्नमेंट के द्वारा टाइम टू टाइम डिसाइड किए जाएंगे। और टोटल यहाँ पे वन वैकेंसी है, आप टेंथ पास होने चाहिए बोर्ड से और at least three year experience in floriculture, horticulture और जो भी मेंटेनेंस ऑफ लॉन्स होता है वो सब आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस होना चाहिए उसके रिगार्डिंगली थ्री ईयर का। तो कस्टम मैनर्स आपको पता होना चाहिए। और यहाँ पे हम नेक्स्ट बात करेंगे eighteen to forty five year आपकी एज होनी चाहिए, सीरियल नंबर फाइव से लेकर के सिक्सटीन तक। तो यहाँ पर नेक्स्ट यहाँ पर रहने वाला है एप्लीकेशन फ़ी। तो यहाँ पे फ़ी काफ़ी हाई रहेगी आपकी जनरल कैटेगरीज़ की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर दो हज़ार ए क्लास की और बी क्लास की अठारह सौ और जो सी डी क्लास है उनके लिए बारह सौ रुपये फ़ीस रहने वाली है। और यहाँ पे S C, S T, O B C, E W S, B P L of H P, तो इनके लिए हज़ार रुपये फ़ीस ए क्लास के लिए, बी क्लास के लिए नौ सौ और सी क्लास के लिए सी और डी क्लास के लिए छः सौ। और जो भी यहाँ पे विजुअली इम्पायर्ड पर्सन रहेंगे और फीमेल कैंडिडेट रहेंगे उनके लिए यहाँ पे कोई भी फ़ीस नहीं होगी। एक्स सर्विसमैन के लिए भी कोई फ़ीस नहीं है यहाँ पे। और यहाँ पे ये बताया गया है कि जो भी सी और डी कैटेगरी के लिए होंगे उनकी प्लस टू हिमाचल प्रदेश से होनी चाहिए, और लेकिन अगर उनके पास हिमाचली बोनाफाइड है तो ये कंडीशन उनके ऊपर लागू नहीं होगी। पेमेंट मोड की बात की जाए तो यहाँ पे आपको debit, credit, internet banking, UPI कुछ भी आप यहाँ पे ऑनलाइन आपको फॉर्म भरना है तो ऑनलाइन ही आपको यहाँ पे पेमेंट सेंड करनी है। और नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट रहने वाला है हमारा जो आपकी एप्लीकेशन होंगी जो आपने ऑनलाइन भरा होगा उसकी हार्ड कॉपी लेनी है, देन आपको रेलिवेंट डॉक्यूमेंट सारे सपोर्ट में लगा करके आपको सेंड कर देने हैं। आपका लास्ट डेट रहेगी यहाँ पे तीस जनवरी दो हज़ार बाईस। और जो कि बाकी यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश के जैसे कि Shimla district, Kinnaur district, Lahaul Spiti, Dodra cover sub division of Shimla और जो भी आपके अदर स्टेट रहेंगे मेघालय, नागालैंड, अंडमान एंड निकोबार, इन सब के लिए बताया गया है जो आपको हार्ड कॉपी सेंड करनी है वो सात फरवरी दो हज़ार बाईस से पहले वहाँ पे पहुँच जानी चाहिए। जो जैसा कि आप एड्रेस चेक कर सकते हैं, रजिस्ट्रार सरदार बल्लभ भाई पटेल क्लस्टर यूनिवर्सिटी मंडी HP, ये इसका पिन कोड रहेगा।
और यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन है, जो भी आपके यूज़र आईडी या पासवर्ड आप यूज़ करते हैं उसको आपको ध्यान से नोट डाउन कर लेना है। और यहाँ पे कुछ रूल्स बताए गए हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहाँ पे मैंने इसे अपलोड कर दिया है advertisement को, आप वहाँ पे जा कर के भी रीड कर सकते हैं। और यहाँ पे कैटेगरी और ex service of Himachal Pradesh, OBC, other backward classes के लिए बताया गया है, ईडब्ल्यूएस हिमाचल प्रदेश, जो भी उनके रूल्स रहेंगे उनके अकॉर्डिंगली रूल्स बताए गए हैं। और यहाँ पे अगर कोई भी क्वेरी है तो आप ये टेलीफोन नंबर पे कॉल करके पता कर सकते हैं। ये इनकी वेबसाइट है, आप इसके ऊपर टाइम टू टाइम विजिट कर सकते हैं। अगर आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये आपकी एक ड्यूटी बन जाती है कि आप वहाँ पे टाइम टू टाइम चेक करते रहें जो भी इनके द्वारा अपडेट आए उससे लेने के लिए। और यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस है रहेगा, मेरिट क्राइटेरिया होगा आपका रिक्रूटमेंट। तो यहाँ पे जैसे कि स्क्रीनिंग टेस्ट के बाद जो भी कैंडिडेट यहाँ पे सिलेक्ट होंगे तो यहाँ पे नेक्स्ट यहाँ पे आपको पॉइंट दिए जाएंगे उसके अकॉर्डिंगली, जैसे कि जो क्वालिफिकेशन होगी उसके अकॉर्डिंगली पॉइंट दिए जाएंगे। देन यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंगली पॉइंट दिए जाएंगे और स्क्रीनिंग टेस्ट के अकॉर्डिंगली पॉइंट दिए जाएंगे। तो और नेक्स्ट यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होगा उसके पॉइंट दिए जाएंगे। देन एडिशनल क्वालिफिकेशन आपकी जो कंप्यूटर के लिए बताई गई है, सर्टिफिकेट या डिप्लोमा, तो उसके लिए आपको यहाँ पे पॉइंट दिए जाएंगे। पर्सनल इंटरव्यू के आपको पॉइंट दिए जाएंगे, टेन पॉइंट होंगे यहाँ पे पर्सनल इंटरव्यू के। और यहाँ पे आप the maximum quality point for different post shall be be as under, तो यहाँ पे डिफरेंट पोस्ट के लिए बताया गया, देख सकते हैं आप। ए बी कैटेगरी के लिए ये प्रोसेस रहने वाला है और सी कैटेगरी के लिए ये प्रोसेस रहने वाला है। तो यहाँ की बताया गया है, इसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे आपको पॉइंट दे करके नंबर दिए जाएंगे। और नेक्स्ट यहाँ पे नेक्स्ट सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा आप कैटेगरी सी नाइन दस नाइन से लेकर के इलेवन तक आपके जो भी सीरियल नंबर ऊपर बताए गए हैं उनके लिए ये सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है। नेक्स्ट यहाँ पे कैटेगरी सी ट्वेल्व पॉइंट रहेगा आपका, उसके लिए ये सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। Selection process for category C thirteen जो आपका पॉइंट होगा उसके लिए ये सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है यहाँ पे। और यहाँ पर नेक्स्ट हम फाइव के लिए बात करेंगे तो फिफ्टीन और सिक्सटीन जो भी सीरियल नंबर हैं आपके उनके लिए ये रहेगा और सिक्सटीन के लिए ये फोर सॉरी फोर्टीन के लिए ये रहने वाला है, फिफ्टीन और सिक्सटीन के लिए ये प्रोसेस रहने वाला है। और देन यहाँ पे आपका जो भी रिटन टेस्ट होगा उसके मार्क्स आपको यहाँ पे एटी फाइव में से मार्क्स दिए जाएंगे। फिफ्टीन मार्क्स आपके इवेलुएशन हो के होंगे, जितने ज़्यादा सर्टिफिकेट आपके इसमें से होंगे उतने ज़्यादा आपको नंबर यहाँ पे दिए जाएंगे, तो उतने ज़्यादा आपको यहाँ पे नंबर दिए जाएंगे। तो जैसा कि हमने बात की है यहाँ पर, तो ये आपका रहने वाला है फुल फॉर्म की बात हमने यहाँ पर करी है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please share, subscribe and like किए बिना मत जाइएगा। अदरवाइज़ आप टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जा कर के आप इस फॉर्म को रीड कर लें, वहाँ पे अपलोड कर दिया गया है ऑलरेडी। और या फिर आप इनकी वेबसाइट के ऊपर जा कर के चेक कर सकते हैं, जैसा कि आपको वेबसाइट के बारे में यहाँ पे बताया गया है। आप इसको एज इट इज़ गूगल के ऊपर लिखेंगे तो आपको वहाँ पे ये वेबसाइट मिल जाएगी। तो ये है अपडेट। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please share, subscribe and like किए बिना मत जाइएगा everyone. Thank you so much.